दोस्तों, आज मैं आपको मोबाइल कीबोर्ड की एक secret trick ke bare में बताऊंगा जिसे देखकर आप एकदम से चौंक जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ऐसी ट्रिक आपने कभी देखी नहीं होगी कीबोर्ड की। आपके मोबाइल में कीबोर्ड तो होगा ही, कीबोर्ड से आप क्या करते होंगे, टाइपिंग वगैरह करते होंगे, इसके अलावा कुछ भी आप कीबोर्ड को काम में नहीं लेते होंगे। और आपके फोन में कीबोर्ड कहां पर ओपन होता होगा, जहां पर आपको टाइपिंग करना है वहीं पर दोस्तों कीबोर्ड ओपन होता है, जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैंने अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पर भी कीबोर्ड को ऐड कर रखा है। आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर, होम स्क्रीन पर एक कीबोर्ड मैंने सेट कर रखा है। और दोस्तों इस कीबोर्ड से टाइपिंग नहीं कर सकते हैं, यहां पर दोस्तों आप कोई दूसरी ट्रिक लगा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों हमारे मोबाइल में कई सारी एप्लीकेशन, कई सारे गेम होते हैं, कॉन्टैक्ट लिस्ट में कई सारे नंबर होते हैं, जिसे ढूंढने में हमारा काफी ज्यादा समय बर्बाद होता है। लेकिन दोस्तों अगर आप इस कीबोर्ड की मदद से कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करना चाहते हैं तो आप एक सेकंड में एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मुझे व्हाट्सएप ओपन करना है, मैं डब्ल्यू पर क्लिक करूंगा। फर्स्ट टाइम दोस्तों परमिशन देना है, आप देख सकते हैं व्हाट्सएप यहां पर आ गया, व्हाट्सएप को मैंने ओपन कर लिया है। इसी तरह से मुझे Facebook ओपन करना है, मैं एफ पर क्लिक करूंगा तो एफ से रिलेटेड जितने भी कॉन्टैक्ट होंगे, जितनी भी एप्लीकेशन होंगी वो सभी आ जाएंगी, जिन्हें आसानी से यहां से मैं ओपन कर सकता हूं। जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर आपको कोई एप्लीकेशन ओपन करना है, किसी को कॉल करना है, तो आपको उसके नाम का पहला वर्ड टाइप करना है तो वो एप्लीकेशन और वो कॉन्टैक्ट आ जाएंगे। जैसे कि मैंने एम टाइप किया तो यहाँ पे एम से रिलेटेड जितने भी मेरे फोन में कॉन्टैक्ट है वो सभी आ चुके हैं। एक क्लिक करके दोस्तों मैं कॉल कर सकता हूं। फर्स्ट टाइम परमिशन देना है और यहां पर आपको नंबर सेलेक्ट करके कॉल डायल कर देना है। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कॉल लग चुका है। तो इस तरह से दोस्तों इस कीबोर्ड की मदद से आप अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर एक शॉर्टकट लगा सकते हैं और अपने मोबाइल में फटाफट किसी को भी कॉल कर सकते हैं, फटाफट एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। तो अगर आप ये कीबोर्ड अपने फोन पर लगाना चाहते हैं तो यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकॉन को ऑन करो और कमेंट में दोस्तों आपको लिख देना है वेरी नाइस, एक कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको ये वाली एप्लीकेशन अपने फोन में डाउनलोड कर लेना है। इसका डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसे ओपन करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, ओपन करके आपको इसे छोड़ देना है। अब आपको इसे होम स्क्रीन पर कैसे सेट करना है वो मैं आपको बता देता हूं। तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल पर एक सेकंड के लिए दबाना है। तो यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी विजिट्स, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर दोस्तों आपको उस ऐप को देख लेना है, ये रही वो ऐप और ये रहा कीबोर्ड। तो आपको इस पर एक सेकंड के लिए दबाना है, इस तरह से होम स्क्रीन पर लेकर आना है और जहां पर आपको सेट करना है इस तरह से छोड़ देना है। इसकी साइज छोटी है, अगर आपको बड़ा करना है तो आपको एक सेकंड के लिए इस पर दबाना है और इस तरह से आप इसे यहां पर रिसाइज भी कर सकते हैं। ये सेट हो चुका है। अब दोस्तों यहां पर आप जो भी क्लिक करना चाहते हैं, जो भी एप्लीकेशन ओपन करना चाहते हैं, उसका यहां पर नाम का जो पहला वर्ड है वो आपको टाइप करना है। अगर आप चाहते हैं नाम के साथ में कॉन्टेक्ट भी ओपन हो जाए तो आपको इसके अंदर कुछ सेटिंग करना होगी। इसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग के आइकॉन पर क्लिक करना है।
यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी आइटम्स टू शो, इस पर आपको क्लिक करना है और आपको इसे एप्स एंड कॉन्टैक्ट्स पर सेट कर देना है। इसके बाद दोस्तों क्या होगा, आप Keyboard में जो भी वर्ड टाइप करेंगे तो उससे रिलेटेड जो भी एप्स होगी आपके मोबाइल में, गेम होंगे और जो भी कॉन्टैक्ट होंगे वो भी शो हो जाएंगे। इसी तरह से दोस्तों आप किसी भी एप्लीकेशन को फेवरेट में भी ऐड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ पर मैंने व्हाट्सएप पर क्लिक किया, लॉन्ग प्रेस करना है व्हाट्सएप पर, तो यहाँ पर आपको फेवरेट का ऑप्शन मिलेगा, ऐड टू फेवरेट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक लव का आइकॉन है, इस पर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर जितनी भी फेवरेट एप्लीकेशन है वो भी आ जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आप Keyboard की मदद से अपने मोबाइल में कोई भी एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं, आसानी से ओपन कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो यार इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर देना। अगर आपको इसे हटाना है, इसे डिलीट करना है तो आपको लॉन्ग प्रेस इस पर करना है, इस तरह से ऊपर ले जाना है और आपको इसे डिलीट कर देना है, डिलीट हो जाएगा। दोबारा से आपको लेकर आना है तो दोबारा से आपको विजिट्स में चले जाना है, यहाँ पर दोस्तों लॉन्ग प्रेस करना है, ऊपर लेकर आना है, स्क्रीन पर इस तरह से छोड़ देना है तो ये वापस आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए, और एक कमेंट करके बताओ ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, THANK YOU.